हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं आज के हमारे इस फ्रेश वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं tata nifty 50 index fund के बारे में। इसमें मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि यह जो म्यूचुअल फंड है इसने पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल या फिर एनुअल रिटर्न क्या दिया है, आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस क्या है, ये कितने स्टार रेटिंग म्यूचुअल फंड है, इसमें आप मिनिमम एसआईपी अमाउंट क्या लगा सकते हैं और इसका फंड साइज क्या है। साथ ही साथ मैं आपसे डिस्कस करूंगा इसके अंदर कौन कौन सा स्टॉक लिस्टेड है और अगर आप इस म्यूचुअल फंड में कुछ पैसा जमा किए होते तो पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल के अंदर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। और लास्ट में मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि क्या हमें Tata Nifty 50 index direct growth के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो क्या हम अपना एसआईपी या फिर लमसम को कंटिन्यू रखेंगे या फिर इससे अपना पैसा निकाल लेंगे। तो सारा जानकारी कंप्लीट आपको इसी वीडियो के अंदर देखने को मिलेगा, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले हम इसकी एक साल के रिटर्न के ऊपर में बात करते हैं। तो एक साल में जो रिटर्न इसने दिया है वो है इक्कीस पॉइंट पाँच आठ परसेंट का रिटर्न है एक साल के अंदर। तीन साल के रिटर्न के ऊपर बात करते हैं तो तीन साल में चौदह पॉइंट नौ दो परसेंट का रिटर्न है। पांच साल के रिटर्न के ऊपर बात करते हैं तो पांच साल में पंद्रह पॉइंट तीन पाँच परसेंट का रिटर्न है। और अगर एनुअल रिटर्न की बात करते हैं तो एनुअल रिटर्न है तेरह पॉइंट तीन जीरो परसेंट का। अब हम लोग एनएवी की बात कर लेते हैं तो आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस है एक सौ छियालीस रुपया अस्सी पैसा। रेटिंग की बात करते हैं तो ये एक three star rating mutual fund है। इसमें आप मिनिमम एसआईपी अमाउंट डेढ़ सौ रुपया का लगा सकते हैं और इसका फंड साइज है सात सौ करोड़ का। अगर आपने अभी तक आप स्टॉक पे अपना अकाउंट ओपन नहीं किया और करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना रेफरल लिंक दिया है। अगर आप मेरे रेफरल लिंक से ज्वाइन करेंगे तो फिर आपको पाँच सौ से लेकर के एक हज़ार रुपये का कैश बोनस देखने को मिलेगा। इसके साथ साथ अकाउंट मेंटेनेंस का कोई भी चार्ज नहीं लगेगा और ना ही अकाउंट ओपन का। अगर इस म्यूचुअल फंड के अंदर आप मंथली पाँच हज़ार रुपया पर मंथ सेविंग किए होते हैं तो एक साल में आपका पैसा जमा होता है साठ हज़ार, आपको मिलता है चौंसठ हज़ार तीन सौ चौंतीस रुपया। तीन साल की बात करें तो तीन साल में आपका पैसा जमा होता है एक लाख अस्सी हजार, आपको मिलता है दो लाख उन्नीस हजार सात सौ चौदह रुपया। पाँच साल की बात करें तो पाँच साल में आपका पैसा जमा होता है तीन लाख, आपको मिलता है चार लाख बावन हजार चार सौ दो रुपया। अब अगर बात करते हैं इस म्यूचुअल फंड के अंदर आप एक बार में एक लाख रुपए का लमसम किए होते हैं तो एक साल में आपका एक लाख रुपया एक लाख इक्कीस हजार पाँच सौ अस्सी रुपया होता है। तीन साल में आपका एक लाख रुपया एक लाख इक्यावन हजार सात सौ सत्तर रुपया होता और पांच साल में आपका एक लाख रुपया दो लाख चार हजार दो सौ पंद्रह रुपया होता। होल्डिंग की बात करते हैं तो इसके अंदर जो टोटल स्टॉक लिस्टेड है वो टोटल 52 स्टॉक लिस्टेड है। अगर हम इसमें टॉप टेन और उसके सेक्टर वाइज देखते हैं तो पहला नाम आता है H D F C bank limited financial क्षेत्र, Reliance industrial limited energy, ICICI bank limited financial, Infosys limited technology, Larsen and Toubro limited construction.
Tata Consultancy Service Limited technology, ITC Limited consumer staples, Bharti Airtel Limited communication, Axis Bank Limited financial and State Bank of India financial क्षेत्र में है। अगर इसकी होल्डिंग एनालिसिस को अगर हम लोग देखें तो इक्विटी पे है, सॉरी इक्विटी पे है निन्यानवे पॉइंट नौ परसेंट और कैश में है जीरो पॉइंट एक परसेंट। अब इस इक्विटी को यदि सेक्टर वाइज देखते हैं हम लोग तो फाइनेंशियल पे है तैंतीस, अदर्स पे सोलह पॉइंट सात, एनर्जी पे पंद्रह पॉइंट आठ, टेक्नोलॉजी बारह पॉइंट तीन, कंज्यूमर स्टेपल्स आठ, ऑटोमोबाइल सात पॉइंट आठ और कंस्ट्रक्शन पे है छह पॉइंट तीन परसेंट। इसकी एडवांस रेशियो की बात करते हैं तो इसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो तेईस पॉइंट जीरो पाँच और इसका पीबी रेशियो तीन पॉइंट आठ दो। अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो लमसम के थ्रू आपको मिनिमम पाँच हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट करना होगा और अगर एसआईपी करते हैं तो मिनिमम डेढ़ सौ रुपये का करना होगा। अब हम लोग रिटर्न एंड रैंकिंग के ऊपर बात करते हैं और यहीं पे आपको समझ में आएगा कि क्या हमें इस म्यूचुअल फंड के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं इस म्यूचुअल फंड का जो फंड रिटर्न है, यानी कि tata nifty 50 index fund का जो फंड रिटर्न है एक साल में इक्कीस पॉइंट छः का है, तीन साल में चौदह पॉइंट नौ का है, पाँच साल में पंद्रह पॉइंट तीन का और एनुअल तेरह पॉइंट दो का है। वहीं पे इस कैटेगरी का जो एवरेज रिटर्न आता है, यानी कि अदर इंडेक्स म्यूचुअल फंड का जो एवरेज रिटर्न आता है एक साल में तैंतीस पॉइंट नौ, तीन साल में सत्रह पॉइंट दो, पाँच साल में सोलह पॉइंट एक और एनुअल डाटा अवेलेबल नहीं है। तो यहाँ से देखा जाए तो ये म्यूचुअल फंड हमेशा अपना कैटेगरी एवरेज से ज़्यादा रिटर्न निकाल करके दे रहा है, चाहे बात करें एक साल का या बात करें तीन साल का या फिर बात करें पाँच साल का। यानी कि यदि आप एक इंडेक्स म्यूचुअल फंड ढूंढ रहे हैं तो ये म्यूचुअल फंड आपके लिए सही नहीं है, क्योंकि ये अपना कैटेगरी एवरेज से भी कम रिटर्न निकाल करके दे रहा है। अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो आप अपना इससे पैसा निकाल करके किसी अदर इंडेक्स म्यूचुअल फंड के अंदर लगा सकते हैं। तो बात करेंगे कोई भी अदर इंडेक्स म्यूचुअल फंड क्या है जो इससे अच्छा है, तो इसके आसपास सिमिलर फंड्स आप यहाँ देख सकते हैं, जो कि एक इंडेक्स म्यूचुअल फंड है और रिटर्न भी काफी अच्छा आपको मिलेगा, जो कि है UTI Nifty 200 momentum 30 index fund direct growth, Kotak Nifty next 50 index fund direct growth, DSP Nifty 50 equal weight index fund direct growth, Bandhan Nifty 50 index fund direct plan growth and Nippon India index fund Nifty 50 plan direct growth. तो इसके आसपास इतने सारे इसके सिमिलर फंड्स हैं। इसकी एक्सपेंस रेशियो की बात करते हैं तो इसका एक्सपेंस रेशियो है जीरो पॉइंट दो जीरो परसेंट का। एग्जिट लोड की बात कर लेते हैं, अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा सात दिनों के अंदर निकालेंगे तो फिर आपको जीरो पॉइंट टू फाइव परसेंट का एग्जिट लोड देना होगा। और स्टम्प ड्यूटी की बात करते हैं तो स्टम्प ड्यूटी है zero point zero zero five percent. अब हम लोग बात कर लेते हैं इसके fund house and investment objects को। तो Tata mutual fund total asset में इंडिया पे नंबर चौदह पे रैंक करता है। ये म्यूचुअल फंड स्टार्ट हुआ है तीस जून उन्नीस सौ पंचानवे को। इसका टोटल असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है एक लाख छत्तीस हज़ार बीस करोड़ का। बात करते हैं Tata Nifty 50 index fund direct growth, ये एक अदर म्यूचुअल फंड है जो कि लॉन्च किया गया है टाटा म्यूचुअल फंड की तरफ से। ये म्यूचुअल फंड स्टार्ट हुआ है तीस जून उन्नीस सौ पंचानवे को। सोनम उदासी अभी इसका करंट फंड मैनेजर है। इस फंड का करंटली असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है एक लाख छत्तीस हजार बीस करोड़ का और लेटेस्ट में भी एक सौ छियालीस रुपया अस्सी पैसा। बात करते हैं Tata Nifty 50 index fund growth, ये एक काफ़ी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड है। इसमें मिनिमम एस I P amount डेढ़ सौ रुपया का रखा गया है और मिनिमम लमसम पाँच हज़ार रुपया का रखा गया है। अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा सात दिनों के अंदर निकालेंगे तो आपको zero point two five percent का यहाँ पे एग्जिट लोड देना होगा। तो आज इस वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ डिस्कस किया Tata Nifty 50 index direct plan के बारे में। फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट को इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।